नारी केवल एक इंसान ही नहीं, इस प्रकृती को आगे ले जाने वाली निर्मान करता भी है. नारी पुरुष की गुलाम नहीं है, सहधर्मिनी, मेत्र, अर्धगिनी है. नारीयों की मानहानी साक्षात, लक्षमी और सरस्वती की मानहानी है. एक पुरुष चाहे कितनी भी तरक्की क्यों न कर ले वो स्त्री के बिना अधुरा है. एक स्त्री ही होती है जो सभी रिष्टों को संभालती है. एक स्त्री ही होती है जो बड़े से बड़े दुखों के पहारों को आसानी से उठा लेती है. किसी को भी मत कहने दो कि तुम कमजोर हो क्योंकि तुम एक औरत हो नारी में असीमित शक्ती होती है फिर भी उसे समाज में अबला ही समझा जाता है यदि नारी सुरक्षित है तभी हमारा भविश्य सुरक्षित है जहां स्त्री का सम्मान होता है वहां देवता वास करते हैं और वही पर ही सुक समिध्धी होती है स्त्रियां पुरुषों से अधिक बुद्धिमान होती हैं क्योंकि वे पुरुष से कम जानती हैं किन्तु उससे अधिक समझती है जिस परिवार, समाज और देश में औरत का सम्मान नहीं होता है उस परिवार, समाज और देश का पतन निश्चित है कुछ लोग कहते हैं औरत का कोई घर नहीं होता है लेकिन मेरा यह अनुभव है कि औरत के बिना कोई घर, घर नहीं होता है प्रेम किस प्रकार किया जाता है इसे केवल नारियां ही जानती है नारी शक्ती को कम समझना पुरुष प्रधान समाज की विक्रिती मान सिकता है अगर आप यहां तक पहुँच गए है तो आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है प्लीज इस वीडियो को शेर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें